Hello guys, this is me Ziya Ul hasan and you are watching Hasan Art Studio. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किस टाइप के आने वाले हैं और किस से रिलेटेड आएंगे, कहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में हो कि सर कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, कैसे क्वेश्चन आएंगे। बहुत सारे, अ, लोग सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा ईजी क्वेश्चन पेपर आने वाला है, तो उतना भी ईजी क्वेश्चन पेपर नहीं आने वाला है जितना कि आप लोग सोच रहे हैं या फिर, अ, लोग क्या बातें कर रहे हैं उसके बारे में। क्योंकि NCERT से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो उसमें कुछ हायर स्किल्स क्वेश्चन आने वाले हैं। तो वहाँ पर हम वही बात करने वाले हैं कि कौन से क्वेश्चन और कैसे क्वेश्चन वहाँ पर आ रहे हैं। तो जैसा आपने सैम्पल क्वेश्चन पेपर देखा था उस टाइप के ही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन जो हमने ऑब्जर्व किया है क्वेश्चन पेपर्स में और जो भी हमारा सैम्पल क्वेश्चन पेपर था उसमें कहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, हर साल कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, उसके बारे में हम यहाँ बात करेंगे आज। तो हमारे साथ बने रहिए लास्ट तक, क्योंकि हो सकता है कि आपके वहीं से क्वेश्चन आ जाएं और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा, अ, लाभकारी और इम्पोर्टेंट रहे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए हमारी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, जैसे हमने ये लिस्ट बना रखी है जिसमें यहाँ से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अ, सेवेंटी परसेंट और सिक्सटी परसेंट इनके बीच में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, क्योंकि यहाँ से जो हमने देखा तो कॉलम, अ, जो मैच करने वाला है वो भी यहाँ से क्वेश्चन आ रखे हैं, हायर स्किल में भी यहाँ से क्वेश्चन आ रखे हैं, स्टार्टिंग वाला जो सेक्शन है उसमें भी यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रखे हैं। तो वही हम यहाँ बात करने वाले हैं कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं और क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन पेपर या फिर आपके, अ, प्री बोर्ड्स हुए होंगे उसमें भी आपने देखा होगा, तो सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है टाइटल या painting का नाम, ठीक है, या फिर painting कौन से स्कूल की है या कौन से स्टाइल की है। तो इस स्कूल और स्टाइल सेम होता है। तो आपसे अगर पूछा जाता है कि मारू रागनी painting कौन से स्कूल की है, तो आपको पता है कि वो राजस्थानी स्कूल की है। अगर आपने ये वाली लिस्ट पूरी आपको याद है तो आप इसे कर सकते हैं ईजिली। कई सारी ऐसी पेंटिंग्स हैं जो कि हमारी, अ, सेम सेम है, तो उनमें थोड़ा हमें ऐसा लगता है कि वो, अ, पता नहीं कौन स्कूल की है या फिर स्टाइल की है। तो यहाँ पर आप इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। स्टाइल मतलब यहाँ पर सीधा स्कूल से है या चैप्टर से है, आप ये समझिए कि कौन से चैप्टर से वो painting ली गई है, तो यहाँ पर ये याद रखेंगे। और दूसरा आपसे पूछा जा सकता है कि मारू रागनी painting का नाम दे देगा और आपसे पूछा जा सकता है कि वो painting कौन से सब स्कूल या सब स्टाइल की है। जैसे मारू रागनी painting कौन से सब स्कूल की है, मेवाड़ सब स्कूल की है। और मारू रागनी painting कौन से स्कूल की या कौन से स्टाइल की है, तो वो राजस्थानी स्टाइल की है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि ये दोनों चीज़ें आपको दे देगा कि मारू रागनी मेवाड़ स्कूल की painting वो किसने बनाई है या किसका क्रिएशन है या किसकी painting है, ऐसे आपसे पूछा जा सकता है। तो वो साहिबदीन की painting है। ये आप लिस्ट अगर आप याद कर लेंगे तो आपको आपके 60% टू 70% मार्क्स कोई भी नहीं रोक सकता है। यही आपके आ, सब में ज़्यादा क्वेश्चन जो आ रहे हैं वो यही है, ठीक है। फिर जैसे चौगान प्लेयर आता है, फिर इसका आपसे पूछा जाएगा कि ये painting आ, कौन से स्कूल की है, कौन से स्टाइल की है, तो फिर से वही राजस्थानी स्टाइल, राजस्थानी स्कूल, और इस painting आ, कौन सी है, मतलब कौन सा इसका आर्टिस्ट है, तो वो दाना है। आर्टिस्ट भी पूछा जा सकता है, किसने बनाई है या किसका क्रिएशन है, ये भी पूछा जा सकता है। और फिर आपका यहाँ पर जो सब स्कूल आ जाता है वो सब स्कूल आपको याद रहना रखना है, तो जोधपुर सब स्कूल है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से यहाँ पर कोई ट्रिक लगा करके याद कर सकते हैं। एंड जैसे फिर आता है Krishna on swing, Krishna on swing ये नूरुद्दीन की है, बीकानेर सब स्कूल है इसका। फिर आता है राधा बनी ठनी, तो राधा बनी ठनी एक ऐसी painting है, इसमें आपको अगर painting के बारे में भी पढ़ लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। जैसे आपसे पूछा गया है कि postal stamp government of India ने आ, कौन सी painting के लिए निकाला है, कौन सी painting के लिए लॉन्च किया है, तो वो यहाँ पर राधा बनी ठनी वो painting है जिसके लिए पोस्टल स्टैम्प लॉन्च किया गया है। और वैसे ही जो ये आर्टिस्ट है निहाल चंद, ये कौन से सब स्कूल के आर्टिस्ट हैं ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो वो कृष्णगढ़ के सब, किशनगढ़ सब स्कूल के आर्टिस्ट हैं, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। भारत मीट राम एट चित्रकूट, ये painting किस सब्जेक्ट पे बनी हुई है, कौन से उससे ली गई है, कौन से पुराण से ली गई है, ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं, तो आप इनका डिस्क्रिप्शन ज़रूर पढ़ेंगे। और जो पेंटिंग्स हैं वो बस आप उनके थीम्स याद आ, मतलब थीम्स देख लेंगे कि कुछ थीम पे बना है, किस बुक से रिलेटेड है वो, ये चीज़ें आप देख कर के जाएंगे ये। और प्लस आप उनके स्पेशलिटीज़ ज़रूर देख के जाइएगा, जो भी आपके स्कूल सब स्कूल्स हैं उनकी स्पेशलिटीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। या फिर जो ये हमारा वीडियो था, जो हमने एक ही वीडियो में पूरा वन लाइनर जो हमारा नोट्स है उसे कवर किया है, वो वीडियो आप देख सकते हैं, वो one hour and forty eight minute something की है, तो वो आप पूरी वीडियो देख लेंगे तो आपको सारे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, उसमें जो भी मेन चीज़ है वो हमने उसमें डिस्कस किया है, उसमें दे रखा है, तो वो आप वहाँ से देख सकते हैं। या फिर आप NCERT की बुक ले सकते हैं, NCERT का pdf ले सकते हैं, तो वो उससे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपके पास अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, आपके सारे क्वेश्चन सारे एग्ज़ाम हो गए हैं लगभग, और बस आपका painting exam बचा है और एक ऑप्शनल बचा है, तो आप इसके लिए अच्छे से तैयारी कर लीजिए। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास वन आवर है, आप ये वीडियो तब देख रहे हैं जबकि आपके एग्ज़ाम में वन आवर बचा है, तब भी आप अगर ये सिर्फ याद करके चले जाएंगे तो आप पास हो जाएंगे उसमें। ओके, सो यहाँ पर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है इतना, वैसे कुछ वो है नहीं जो जैसे आप लोग डर रहे हो इतना, ठीक है। वो बहुत ज़्यादा <clears throat> इतना टफ भी क्वेश्चन पेपर नहीं आने वाला है। ये लिस्ट हो गई आपकी, ये तो याद करनी ही है आपको, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं वैसे इतना। और वैसे हमने सारी वीडियोस बना रखी हैं, आप हमारे playlist में जाकर के चेक कर सकते हैं। Term 1 के लिए हमने पूरी playlist बना रखी है, उसमें आपको एम सी क्यूज़ मिल जाएंगे, उसमें आपको सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे, जो कि हमने तीन सैम्पल क्वेश्चन पेपर करवा रखे हैं, तो ये आप ये आपको चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.